इसे कमल महाजन आपका सवागत करता हूं सब बाईयों का कठा होने का एक ही मक्सद है कि पबली को जड़ा जड़ा वेर किया जाए कि हमारे वाइट होस जो गीजर आते हैं उनका पबलीक में आएकल नाम का लोग डुपली के सी निकार रहे हैं इसलिए हम कठे हुए हैं कि पबली को वेर करना है कि पबली जड़ा जड़ा मालोब यह देख के ले कि जो भी वाइट होस का गीजर लेने जाता है मार्कित के अंदर वो जह जरूर देखे कि यह गीजर जो है बनाने वाली कंपणी जो है बैस्तिंग उस इंड़स्टी ही है क् वो लोग बना रहे हैं कोई अपना अपना ब्रैंड लगा के वाइट होस तो लगा ही रहे हैं लोग तो पाइट होस देखे ले लेते हैं लेकिन बनाने वाली कंपणी कोई और होती है जा हमारे लड़के कंप्लेंड करने उनके गरों में जाते हैं कभी कंप्लेंड के लिए तो इसी परबस के लिए हम अगठा हुए है मैं चाहता हूं कि पब्लीक को अवेर किया जाए कि या भी पब्लीक गीजर थी है तो वह डबे पे और गीजर पे यह जुरूर देखे कि यह गीजर बनाने वाली कंपणी बैस्टिंग होस इंडस्टी ही है कहीं और कोई तो नहीं ह उसकी कानूनी कशल रही है तो आपको पता ही है ठोड़ा लंबा टाइम लगता है बहुत हो जाएसं सब्सक्राइब जाए ख़स लिए मैं पबलीक चाहिए उस के दौन तो यह जुरूर देखिए कि यह बनाने वारी यह कंपणी है वो वेस्टिंग हो सी ही है यहां कोई और तो नहीं है देखिए ऐसा है बहुत पब्लीक हमारे तो जम्मू किश्मीर के अंदर डाई 300 कोंट रहे हैं लेकिन डुकानदार भी इतने नालज़न नहीं होती दुकानदारों से भी अपील है कि जब भी वो किसी हमारे डिस्टिबिटर से माल खोझेते हैं यह देखने की यहँर कर ले कि यह गीजर जो है बनाने वाली कंपनी जो है बस्टिंग होस इंडस्टी है जिसको गोर्माट आप इंडिया ने अथ्राइज किया हुआ है